दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पोएम water के बारे में, तो इसे हम स्टार्ट करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके कर्नाटका बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर लिया है। जी हाँ, पूरे चैप्टर्स को। अगर आपको देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर सभी चैप्टर्स अपलोडेड है। वरना दोस्तों आप हमारे चैनल में जाए और कर्नाटका बोर्ड के प्लेलिस्ट को चेक करें। तो चलिए अब इस पोएम को स्टार्ट करते हैं। इस पोएम में पोएटेस बात करती है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कि हमारे कंट्री का ये बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। तो यहाँ पर पोएटेस हमें बताती है कि वेल के पास यानी कि कुएं के पास एक ऐसा हिस्सा होता है जो कभी भी नहीं सूखता। तो ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है ना, ये भी बिल्कुल वैसे ही है। मतलब कि जैसे कुएं के पास एक ऐसा हिस्सा होता है जहाँ पर पानी कभी भी ख़त्म नहीं होता, वैसे ही ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है ना, ये भी ख़त्म नहीं होगा कभी भी। तो यहाँ पर कहा गया है कि समारिया वीमेन। तो सबसे पहले मैं आपको समारिया वीमेन के बारे में बता दूँ तो दोस्तों ये सभी एंशिएंट टाइम के हैं। ये समारिया वीमेन बहुत ही छोटे कास्ट यानी कि बहुत ही छोटे जात से होती है और इन वीमेन में से एक वुमेन थी जिन्होंने जीसस को वाटर ऑफर किया था। और यहाँ पर कहा गया है कि जो वाटर यानी कि जो पानी होता है ना, उसे डिफरेंस पता है कि कॉबलर क्या है और वीवर क्या है। कॉबलर मतलब दोस्तों मोची यानी कि जो जूते वगैरह बनाता है, और वीवर मतलब जो कपड़े बुनता है। यहाँ पर असल में ये बताया गया है कि जो वाटर है ना, वो एंशिएंट टाइम से है, तो जो जो पहले गुजरा है वो सभी चीज़ें वाटर को पता है। अब इस पॉइंट में बात होती है पंचमा के बारे में। तो यहाँ पर कहा गया है कि ये जो पंचमा है ना, ये लोअर थे। ये किससे लोअर थे? ये सुधरा से लोअर थे। मतलब ये जो पंचमा कास्ट था वो सुधरा कास्ट से लोअर था। और जब भी लोग पहले कुएं से पानी लेने जाते थे ना, तब इन पंचमा को वेट करना पड़ता था। मान लीजिए कि कोई पंचमा कास्ट से पहले पानी लेने के लिए आया वेल के पास यानी कि कुएं के पास, तो वो वहीं पर खड़ा रहेगा और सुधरा अगर वहाँ आएगा ना, तो वो इस पंचमा से पहले पानी लेगा। अब यहाँ पर कहा गया है कि जो वादा गर्ल्स होती थी ना, तो वो जब भी पानी लेने के लिए जाती थी तो उन्होंने मतलब कि वो जब कुएं से पानी निकालती थी और अपने कंटेनर यानी कि अपने बाल्टी में डालती थी, तो पानी डालने के वक्त इनके कपड़ों में ना उस पानी का कुछ हिस्सा लग जाता था। तो यहाँ पर बताया गया है कि एक लेडी थी जिसका नाम था कर्माचेडू सुवर्थम्मा। तो ये जो लेडी थी ना, इन्होंने एक दलित बॉय को बचाया था एक यूथ से, यानी कि कुछ जवान लड़के का ग्रुप था, वो इस दलित बॉय को परेशान कर रहे थे या मार रहे थे, तो ये लेडी ने उस बॉय को बचाया था।
तो ये औरत जब पानी लेकर गई थी तो इन्होंने देखा था कि इस दलित बॉय को कुछ लड़के परेशान कर रहे हैं, तो इन्होंने इस लड़के को बचाया था। तो इस पॉइंट में कहा गया है कि जो वादा पीपल्स होते थे ना, वो एक गिलास पानी के लिए तरसते थे। जी हाँ, उनके पास पानी की बहुत कमी थी। और सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है कि पहले बहुत सारे बैटल्स यानी कि बहुत सारे फाइट्स होते थे सिर्फ एक बूंद पानी के लिए, और इन लड़ाइयों में बहुत सारे लोग अपने जान को गंवा देते थे। तो इस पॉइंट में पोएटेस अपने बारे में बताती है। वो कहती है कि उन्हें अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता था, यानी कि उन्हें दो टाइम यानी कि एक दिन में दो बार नहाने का अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता था। वो सिर्फ दिन में एक ही बार नहाती थी। और बाकी जितने जो लोग थे विलेज से, असल में दोस्तों जो पोएटेस थी ना वो लो कास्ट से थी और गांव के बाकी सब जो लोग थे वो हाई कास्ट से थे, तो इसलिए पोएटेस को सिर्फ एक बार नहाने को मिलता था और बाकी जो लोग हैं वो दिन में दो बार नहाते थे। यहाँ पर पोएटेस अपने दुख और दर्द के बारे में बताती है। वो यहाँ पर बताती है कि जब वो बच्ची थी, यानी कि जब भी वो बैठे-बैठे सोचती है अपने बचपन के बारे में, तो वो सोचती है कि सिर्फ एक कटोरा पानी के लिए या एक बाल्टी पानी लाने के लिए उन्हें बहुत स्ट्रगल करना पड़ता था। उन्हें बहुत दूर यानी कि बहुत माइल्स चलकर जाना पड़ता था कैनल के पास, और पानी उन्हें वहाँ से चुराना पड़ता था। जी हाँ, पानी उन्हें वहाँ से जल्दी नहीं मिलता था, तो वहाँ से पानी लेने का मतलब यही हुआ पानी चुराना। तो इस पॉइंट में कहा गया है कि एक गांव था जिसका नाम था मैलापेल्ले। तो इस गांव में क्या हुआ था, एक घर में पानी था यानी कि एक पॉट पानी था। तो उस घर में क्या किया गया, बाकी जो वहाँ के लोग हैं ना उन्होंने उस घर को आग लगा दिया गया। ये क्यों दोस्तों, ये ज़्यादा बताया नहीं गया है, सिर्फ ये आप याद रखना कि मैलापेल नाम का एक विलेज था। ये लाइन बहुत ही अच्छा है। Water may appear to be a simple thing but its greatest quality is that it can give life as well as take it away. जी हाँ, पानी आपको ज़िंदगी दे भी सकती है और अगर आपके पास पानी ना हो ना तो उसी पानी की वजह से आप इस दुनिया से चले जाते हो। There are occasions when the water could not satisfy a thirsty person, but it would transform into a tsunami wave that nearly swallowed many villagers. जी हाँ, पानी से हमेशा फ़ायदा नहीं होता, कभी-कभी नुकसान भी हो जाता है। जैसे कि कभी-कभी सुनामी आता है, फ्लड आता है, तो उससे बहुत सारे लोग मर जाते हैं। Water has the ability to turn villages into dry desert or drown them in floods as people are just like helpless play objects in its cruel hands. जी हाँ, पानी में इतनी ताकत है कि वो एक पूरे गांव को तबाह कर सकता है। जब गांव में फ्लड यानी कि बाढ़ आ जाता है तो उससे जो गांव है ना वो पूरा सूखा पड़ जाता है, इसीलिए यहाँ पर यूज़ हुआ है ड्राई डेजर्ट।
Water has been the cause of fights between states, between villages, and in this process many people have been seriously wounded and some have even lost their lives. जी हाँ, बहुत सारे लोगों ने स्टेट हो यानी कि शहर हो या गांव हो, बहुत सारे लोगों ने अपने लाइफ को खोया खोया है पानी की वजह से। और यहाँ पर कहा गया है कि अभी के समय में तो पानी मिलना बहुत ही आसान हो गया है। अगर किसी को पानी चाहिए तो वो बिस्लेरी का बॉटल खरीद लेता है, लेकिन जब पोएटेस का वक्त था तो उस समय पानी इजीली नहीं मिलता था। और अब वाटर मल्टीनेशनल मार्केट कमोडिटी हो गया है, यानी कि दुनिया के हर शॉप में पानी मिलता ही है। It has a greater revolution and in doing so no human being is discriminated. It is believed that water is present everywhere and it can take the whole world in its strife. जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि अभी वाटर पूरे दुनिया में प्रेजेंट है और अगर आप एक्सटर्नल पानी को देखें, जैसा कि आपको पता है कि अर्थ में मोर और लेस सेवेंटी परसेंट वाटर है, तो ये वाटर कभी भी हमें चपेट में ले सकता है। तो दोस्तों यहीं पर ये एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ। और हाँ, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर ले। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के साथ।